अज़े वीडियो मैंने मनी प्लांट के उपर बनाया है मनी प्लांट एक बहुत अच्छी बेल है और यह सभी के घरों में लगा होता है और मनी प्लांट बहुत ही शुप माना जाता है friends मेरे आका मनी प्लांट जो है वो बहुत जादा फैल लिया था तो आज मैंने सोचा कि मैं उसकी कटिंग करके और उसको नए प्लांटर्स में लगा करके उसको पहले बास्केट में लगाओंगी फिर उसके प्लांटर्स में लगाओंगी तो आपको यह दिखाना चाहती थी कि मैं इसको एक नएर लुक दे रहे हूँ तो आज का मेरा वीडियो मनी प्लांट के उपर बना हुआ है शुरू से आगर तक मेरे वीडियो में बने रहे है और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन का बटन कीजिए प्रेस तो यह मेरा मनी प्लांट है और यह देखिए यह काफी जो है यह फैल गया है यह पूरी क्यारी पे नीचे तक आ गया है और गर्मी इतनी है कि इसको अगर हम दीवार पे चड़ाते हैं तो इसकी पत्तियां जो यह हरी दिखाई दे रहे हैं इनके जलनेके चांसि रहते है मैं इनकी जो नीचे की यह लंबी यह शाखाए दखाई दे रही है यह यह मॉस्टिक पर जो लगा हुआ यह इस तरीकी की शाखाए इनको मैं कट करंगी और कट करके इन से मैं नई बास्केट worker वो तयार करऊबगी तो चलिए हम लोग अपना प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं यह मैं इसको जो है इसको काट लिए आई है यहां से इसी तरीके से मैं और भी इसमें से कटेंग्स ले लूँगी नोड के एरिया को देखते हुए यह सारी कटिंग्स में मनी प्लांट में से निकाल लूँगी इस तरीके से तो देखिए फ्रेंड्स यह मैंने जो है यह अपने मनी प्लांट की जो शाखाएं हैं यह मैंने सब निकाल ली हैं यह इनके पीछे का हिस्सा है और हर हिस्से में आप देखें नोड लगे हुए है सब में यह देखें यह यहाँ पर नोड है यह यहाँ पर नोड है जहां से कि ये और जादा इसमें से जो है वो निकलेंगे कले और ये और घना होता चला जाएगा इस तरीके से मैंने नीचे की पत्तियों को छाट दिया है और ये जो छोटी छोटी सी जड़े सी लगी रहती है इन्हें आप लगा छोड़ दीजे ये इतनी नीचाई लिए हुए हैं और इनको सभी को मैं जो हूँ वो बास्किट्स में लगा दूँगी और अपने एक प्लांटर में इनको जगा दूँगी तो मेरे घर में मनी प्लां तो चलिए हम लोग जो हैं वो इन यह जो मैंने कटिंग की हैं इनको लगाते हैं गंबले में इस तरीके से यह बास्केट्स हैं देखिए यह इस तरीके की यह इसे मैंने जो है यह ऐसे इन में लगाऊंगी में देखिए यह ऐसे करके यह लगा दूंगी सबी में पूरी बास्केट्स में ऐसे आप लगाते जाएं इनको देखिए यह नीचे लटकी हुई कितनी अच्छी दिखाई दे रही है और यह इन में सभी में देखिए यह जड़ और यह नोट जो है यह लगी हुई है यह लगी छोड़ दिये मैंने और इसका मुँ थोड़ा सामने को रखिएगा तो यह ऐसे लग जाती है यह देखिए ऐसे बोदी है इतनी यह प्यारी और सुदर लगती है और हमारे यह जो है यह इसकी जो है यह ज़्दा भी हो जाएंगी यह ऐसे लटकी हुई यह और जादा हो जाएंगी और इसमें जो छोटी छोटे हैंगे बिलकुल देखिए जो इस तरीके के हैं यह जैसे छोटी छोटी भी मैंने ब्रांचेस कटिंग कर दिये उसको हम सेंटर में लगा सकते हैं इस तरीके से लगा सकते हैं उसको सेंटर में ऐसे वो थोड़े दिन से पाइब बाद अपने आपी जो है वो बड़ी हो जाएगी बड़ी होके और उसमें भी बेल बनके और पैल कि होटी चोटी हम बींग मैं लगा सकते हैं इस तरीके से इसको आइसे लगा सकते हैं कि किस्को सी दिसा टरीके से मैंने बेलों से भर दिया और Sec gold अपने समय के हिसाब से बड़ी हो जाएंगी यह और मनी प्लांट के वो फैलता चला जाएगा तो देखी फ्रेंड्स मैंने मनी प्लांट की अपना कटिंग करके और यह इसकी कटिंग से जो है यह चार बास्किट्स तैयार कर लिए है इस तरीके से और यह जो गर्मी के दिन चल रहे हैं इसमें मैं अपने रूम में रखोंगी ताकि यह अभी अभी इनको मैंने लगाया है तो यह किसी भी प्रकार से धूप में जले न और ग्रीन होके यह और नीचे लटकने लगेंगी इनको मैं अभी प्लांटर में लगाऊंगी और प्लां लगाते हैं तो फ्रेंट्स देख़िए मनी बलंट लगा के मैंने अ जो है यह चार बास्किट अपने इस प्लांटर में लटकाई हैं और यह देखने में कितनी प्यारी लग रही है सब इतनी तेज गर्मी के चलते मैंने अपने रूम में लगाऊंगी ताकि जो है इनके पत्ते मैंने अभी इनको लगाया है बाहर धूप में रखूंगी तो ये पीले पढ़के खराब हो जाएंगे और इसके बाद जो है ये अगर प्लांटर जब चल जाएगा तम मैं इसको बरसात में बाहर रखूंगी तो अगर आपको मनी प्लांट से बना हुआ मेरा ये प्लांटर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें बाई हैपी गार्नेंग